नमस्कार जी स्वागात है आपका हमारे खास प्रोग्राम है जिसका नाम है इसलाम धर्म की सच्चाई जैसा कि पहले भी हम अपने चैनल के माध्यम से सभी धर्मों की सच्चाई दिखा चुके हैं हमारा उद्यस है कि धर्म के नाम पर जो पाखंड फैला हुआ है उसमें लोगों को जागरुकता फैले इसी के साथ हम इसलाम धर्म पे चर्चा करेंगे और जानेंगे कि क्या इसलाम धर्म जो वक्ति विधी चल रही है क्या वो सही है क्या इसलाम धर्म में चलने वाली सभी सा चर्चा में हमारे साथ हैं डॉक्टर साइजाद खान इनसे हम चर्चा करेंगे इसलाम धर्म के विशाय में क्योंकि पहले ये इसलाम धर्म को फोलो करते थे लेकिन अब ये संतर राम पाल्दी के भक्त बन चुके हैं और इनसे जानेंगे कि इतना बड़ा परिवर्तन कैसे हमारे साथ हैं डॉक्टर साइजाद खान साइजाद खान जी स्वागा थे आपका हमारे खास प्रोग्राम में नमस्कार सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपने में अपने चैनल वे इन्वाइट किया, मेरा नाम डॉक्टर मुहम्मद सहजाद खान है, और मैं गुडगावा से बिलोंग करता हूँ, और मैं डॉक्टर हूँ, और मैं पहले इसलाम धरम की सारी रिती रिवाजों को मानता था बट अब मैं जो संत्रामपल जी महराज का शिश्य हूँ, और संत्रामपल जी महराज के दुआरा बताए हुए ज्ञान को अधार बनाकर, उनके बताए हुए भक्ती मारक को अधार बनाकर, मैं साधना उस खुदा की अबादत कर रहा हूँ सर्मिर आपसे पहला सवाल है कि आपने इसलाम धर्म छोड़ा क्यों? तो सर फिर आपने संत्रामपल जी को ही अपना गुरू कियों बनाया, भारत में तो करोड़ गुरू हैं सर संत्रामपाल जी महराज को गुरू बनाने का सबसे बड़ा रीजन ये है कि संत्रामपाल जी महराज ही वो बाख़बर है जिसके बारे में कुरान सरीव में सूरत फुरकान आयत नंबर 52 से 69 में बताया गया है संत रामपाल जी महराज ने ही उस कलाम पाक का सबसे जो गहरा रहश्य ग्यान था वो सब जनता के सामने दिया बताया संत रामपाल जी महराज ही वो बाख़बर है जिनों ने उस परवर्दिगार के बारे में बताया कि वो परवर्दिगार कौन है वो खुदा कौन है उसको इबादत करने का तरीका क्या है तो आपको क्या लगता है कि अभी जो इसलाम धर्म सबसे बड़ा धर्म माना जाता है दूसरे नंबर का सबसे बड़ा धर्म माना जाता है क्या वो लोगों को पता नहीं है कि कौन वाख जैसे ये शिक्षा आई है, शिक्षा आने के बाद ही सब को पता चलेगा कि वास्तम में ही संत्रामपाल जी महराज वो बाख़बर हैं, जिन्हों ने कुरान सरीप के बारे में सचा ज्यान जो कुरान सरीप का है वो संत्रामपाल जी महराज ने ही बताया है, अभी तक जितने मौलवी साहब काजियों ने बच्चा पढ़ने की बज़ा बच्चे को मदर से भेजा जाता था जिसमंए अरभी और उर्दू को पढ़ाय है जाता था बठ सिखशा आने से क्या हृआ कि हमें हिंदी और इंग्लिस की knowledge हुई है इंगलिस और हिंदी की knowledge होने के बाद ही हमें पता चला कि कुरान स्रीफ हमें किस तरफ किस का आदेश दे रही है कुरान स्रीफ बोलने वाला खुदा किस बाखबर के बारे में बता रहा है उस बाखबर के बारे में वो बोल रहा है अब पूरे हिंदू आपने जैसे कोश्चन किया मेर से कि कितने गुरु हैं यहां पर जितने भी गुरु हैं चाब वो पवित्र हिंदू समाज में देख लो चाब वो पवित्र मुस्लिम समाज में मौलवी साबों को देख लो इसाई में देख लो सिख में देख लो वो क्या क पटांग सिस्टम जो बताए गए फिर उसके बाद में किसी भी गुरू के पास जब वो कहते हैं कि तुम्हारे पिछले जनम का प्रारब्द का करम है यह तो तुम्हें भोगना पड़ेगा सबसे पहले बात मैं ये बताना चाहता हूँ कि जितने भी संत रामपाल जी महराज से पहले गुरू आए है या इनोहों किसी ने ये नहीं बताए कि कबीर ही वो भगवान है कबीर साहिब ही वो खुदा है कबीर साहिब ही वो परवर्दिगार है तो सर मेरा आपसे मैं आपको रोगना चाहूँगा मुझे आप ये बताइए कि जो कुरान में लिखा है क्या कुरान में लिखे हुए चीजों को मुस्लाम इसलाम फॉलो नहीं कर रहा है गया नए कुरान सरीफ में सर कैसे कह सकते हो कुरान सबसे पवित्र धरम माना जाता है और कुरान के अकोर्डिंगी भक्ती की जा रही है अबादत की जा रही है तो आप ये कैसे सिद्ध करोगी कुरान में जो लिखा है वो असली अल्ला की अबादत नहीं है या अल्ला की अबादत नहीं है सर्फ पवितर पुस्तक जो कुरान सरीफ है जो इसलाम धरम के अंदर नाजिल हुई है और वो पूरी इनसानियत के लिए है बहुत से मुस्लिम भाई ये कहते हैं कि ये हमारी आस्मानी किताब है ठीक है आस्मानी किताब है कुरान सरीफ के दोरा इंसानियत के लिए इस जहान में दे दी अब कोश्चन ये उठता है कि वास्तम में कुरान सरीफ कलाम पाक जो है कुरान मजीद जो है उसमें लिखा क्या है कुरान सरीफ के अंदर कहीं भी किसी भी परकार की कुर्बानी कहीं भी किसी भी परकार के जानवरों की कुर्बानी का जिकर नहीं है कुरान सरीफ के अंदर ये नहीं है कि आप जो है जो आज के टाइम में मुस्लिम समाज के अंदर चल रहा है जो मुस्लिम समाद जो आज के टाइम में एक अथेंटिक ये बना के चले हैं कि जो चीज वो कर रहे हैं वो वाक्य में कुरान सरीफ के अंदर लिखा है अब आने वाले समय में जो भी त्योहार आ रहे हैं त्योहार पर एक त्योहार बना दिया खीर का एक त्योहार बना दिया बकरे का अब बकरे का जो त्योहार बनाया है वो कुरान सरीफ के अंदर बताया गया है कि कुरान सरीफ में ये बोला गया बता है कि जैसे महलवी साहब की सुनो तो महलवी साहब तो ये कहते है कि हमारी कुरान सरीफ में बोला गया है कि बकरी की कुर्बानी दो कहीं भी एक आयत में आप ये बता दो किसी भी आयत के अंदर आप ये बता दो कि कुरान सरीफ के अंद दी जाती है अब ju लोग डूं करेंगे इस पाप को कुरान सरीफ की जो आयतें हैं उनका तर्जूमा जिस परकार से यह तर्जूमा कारो ने किया है यह तर्जूमा नहीं है तो मतलब क्या जया ल通 मतलब या न हाका अदेस नहीं कि यह बक्रे की यह बहली दो यह उया अब वही सर यही मैं आप लोगों को इस चैनल के माद्धम से सबी मुस्लिम भाईों को ये बताना चाहता हूँ कि सबसे पहले हमें ये समझने की जरूरत है कि वास्तम में हमारी किताब कुरान सरीफ हमें क्या कह रही है सबसे पहले हमें ये समझने की जरुरत है कि वास्तम में वो खुदा कौन है जिसके बारे में कुरान सरीफ को बोन ले वाला खुदा ये कह रहा है कि जिसने आस्मान और जो कुछ जमीन इसके दर्मियान है इसको छै दिन में बनाया और साथवे दिन तकत पर जा विरा जा उस खुदा के बारे में उस परवर्दिगार के बारे में किसी बाख़बर से पूछ कर देखो यदि कुरान सरीफ को बोन ले वाला ही खुदा वो स्वंग वो परवर्दिगार है तो वो किसी बाखबर की तरफ संकेत नहीं करता मतलब यहां पे मैं आपको रोकना चाहूँगा क्या कुरान का ग्यान दाता जुसने कुरान बोलिया वो अल्ला नहीं है अगर कुरान स्रीफ के ग्यान दाता को ही आप अल्ला समझते हो या जिस तरह मुसलिमान भाई ये कहते हैं कि फवितर जो कुरान मजीद है ये खुदा की जुबान है या खुदा का बोला हुआ ग्यान है तो वो खुदा ये भी तो कह सकता है कि वह बाखबर मैं हूँ या मुहमद जिसने आसमान और जमीन जो कुछ इसके दर्मियान है उसको बनाया वो खुदा मैं हूँ उसको बोलने में क्या दिक्कत थी ये वो डारेक्शन क्यूं दे रहे हैं कि जी भई उस बाखबर से पूछ कर देखो तो इससे क्या साबित होता है इससे यही साबित होता है कि कुरान सरीफ को बोलने वाला खुदा वो कभी भी आपने आपको वो परवर्दिगार वो खुदा का दर्जा नहीं दे रहा जिसके लिए मुस्लिम भाईयों को बैस इतना ही समझने की दे रहे कि वास्तों में वो खुदा कोन है वो खुदा कबीर है जो कि बाख़वर संतरामपल जी महराज ने इस पिर्थी पर आके और ये कुरान सरीफ का गहरा ग्यान हम सभी मुस्लिम भाईयों के सामने रखा सर जिस तरह से आप बात कर रहे हो कि कुरान का ग्यान दाता अल्ला नहीं है और अल्ला को यह और है तो आपको क्या लगता है इस तरह से विवाद नहीं होगा कि जो इसलाम धरा में इतने बड़े-बड़े मौलवी हैं, मुहम्मद जी हुए हैं, इतने जो आपके पैगंबर वगएर वो उनको ग्यान नहीं था कि कुरान का ग्यानदात अल्ला नहीं है सबसे पहली बात तो यह है कि एक बहुत सी चोटी सिंपल है कि कभी भी किसी भी मुस्लिम समाज के ग्यान के बारे में यदि कोई सचाई बताने की जुरत करे तो उस पर बबाल बहुत जल्दी खड़ा हो जाता है, मैं यह नहीं कहता कि मेरी बातों से आप बबाल पैदा करो, म हमें एक कलाम, जब कुरान सरीफ हमारे उपर नाजिल की गई तो मुहम्मद साभ ने कहा है कि यह पूरी इन्सानियत के लिए नाजिल की गई है, तो यह जरूरी यह कि एक केवल मुस्लिम समाज ही इस चीज़ को फूलो करे, यह हर कोई धर्म के बंदे इस चीज़ को फूलो ये कहते हैं कि हम कुरान सरीफ के अलावा किसी और किताब को नहीं मानेंगे या किसी और किताब के ग्यान को नहीं सुनेंगे जैसे पवितर गीता जी चारोवेद ये सास्तर जितने भी हैं मुस्लिम समाज के जितने भी मौलवी है या जो भी एक परसन है वो ये कहता है कि नहीं हमारे धरम की किताब नहीं हम इनको नहीं पढ़ेंगे मिरे भाई मैं सिर्फ इतना बताना चाहता हूँ कि खुदा वो कबीर खुदा जो है एक मिसाल के तोर पर एक सर्टिफिकेट है और वो सर्टिफिकेट के लिए आपको सारे सब्जेक्ट को पास करना पड़ेगा तब ही जाके आपको वो सर्टिफिकेट मिलेगा मैं आपसे जानना चाहूंगा कुरान में कहां लिखा है कि खुदा है कबीर अला ही बहुत हैं पुदा है बहुत सी जगह लिखा है कि यहां लिखा है परिमार बताईए जैसे आपको हमने पहले भी बता रखे है फला तूतियल काफिरन जाहिदिम भी जिहादन कबीरा इसके बारे में भी बहुत से बार जिकर हो चुका है बहुत सी बार आप लोगों को बता चुके हम कि कहीं भी कबीर सब्द का आर्था आता है कबीरन खबीरन वो अपने बंदों के गुनाहों से खबरदार है या फिर कबीर है बड़ा है महरबान है वो दिखाई देने वाला है सुनने वाला है जानने वाला है तो इसका अर्थ क्या है कि क्या ये कबीर खुदा जो है दिखाई देने वाला दिखता है जबी तो दिखाई देने वाला है सुनता है जबी तो सुनाई देने वाला है फिर आप उसको बोल देते हो मौलवी साब काजी ये बोल देते हैं कि जी वो तो निराकार है वो तो बेजून है बेजून आदमी कभी भी दिखाई नहीं देता निराकार आदमी को कभी सुनाई नहीं देता तो हमें क्या पता कि खुदा जो है इनसानी रूप में है या मेल है या फीमेल है या फिर कुछ और है या वो दिखाई देगा के नहीं देगा इस सारी चीजों का ग्यान जो बाख़वर संतरामपल जी महराज थे उन्हों ने हमें बताया तब हमें पता लगा कि वाक्य में ही कबीर खुदा है और उसकी इबादत करने का तरीका भी संतरामपाल जी महराज ने ही बता रखा है बहुत से मुस्लिम कहते हैं कि नमाज ही वो एक ऐसी पूजा है जिससे हम खुदा के उस जन्नत में चले जाएंगे जहां से जाने के बाद इस संसार में दुबारा नहीं आएंगे तो क्या नमाज ही वो सबक है इसकी जानकारी लेनी चाहिए बैस हमें ये पता होना चाहिए कि नमाज वाक्य में ही वो इबादत करने का तरीका जिसको पढ़ने के बाद हम जन्नत में चले जाएंगे एक तरफ तो कहते हैं खुदा निराकार है दूसरी तरफ कहते हैं कि खुदा हमें कयामत के दिन मिलेगा तो खुदा जब निराकार है तो कयामत के दिन हमें कौन मिलेगा पिर एक तरफ कहते हैं कि हम एक बर कबर में जाने के बाद में जब हमारा इंतकाल हो जाता है और हमें कबर में दफना दिया जाता है इंतकाल होने के बाद में जब हम कबरिस्तान में होते हैं कहते हैं कि हम कयामत के दिन उठेंगे जबकि वास्तम में ग्यान जो बाख़बर संतरामपाल जी महराज ने हमें दिया है वो यह है कि हमें 84 लाख योनिया तो भोगनी ही पड़ेंगी चा हम हिंदू है चा मुस्लिम है चा सिक है चा इसाई है खुदा ने धर्म नहीं बनाया धर्म तो केवल इनसान नहीं बनाया उनको फॉलो कर रहे हैं खुदा ने एक इनसान को बनाया और इनसान को इसलिए बनाया कि ये एक मनुश्य जनम इसलिए मिला ताकि इसी मनुश्य जनम के अंदर हम अच्छे और बुरे की पहचान करके खुदा और सैतान की पहचान करके खुदा की अबादत करके उस जन्नत में चले जाएं उस अबादत को ग्रैंड करके उस बाख़बर की खोज करके उस जन्नत मे चले जाएं जहां जाने के बाद इस सैतानी लोक में हम नहीं आ सकते हैं एक ये तरीका है जो बाख़बर संत रामपाल जी महराज ने हमें बताया है सर मेरा एक सवाल ये है कि अगर कोई मुसलिम भाई या मुसलिम समाज का विक्ति कहता है कि जब कुरान का ग्यान दाता भगवान नहीं है जिसको कुरान ने बोली वो अल्ला नहीं है तो फिर वो कौन है इस टोपिक को आगर कोई भी मुस्लिम भाई या बहन या कोई भी मुस्लिम बिरादरी अगर इस टोपिक को समझना चाहते हैं तो सबसे पहले मैं आपको एक बात और बताए थी कि खुदा के बारे में जानने के लिए आपको सभी किताबों का पढ़ना पढ़ेगा पवित्र हिंदु समाज के अंदर जितने भी गुरू हैं ये कहते हैं कि ये जो गीता जी अथेंटिक है गीता जी अथेंटिक है तो गीता जी को बोलने वाला खुद बरम ये कह रहा है कि उस परमपिता परमेश्वर की सरन में जारजुन जिसकी सरन में मैं भी हूँ इसके लि साथवे दिन तकत पर जा विराजा उसके बारे में किसी बाख़बर से पूछ कर देखो वो नहीं जानता वो तो साप मना कर रहा है वो नहीं जानता कि वो बाख़बर कौन है वो खुदा के बारे में बताएगा उस बाख़बर की तलास करो तो हमें गीता जी को भी देखना है हमें इस पवितर कुरान सरीफ को भी पढ़ना है दोनों को पढ़ने के बाद ही हमें पता चलेगा कि वास्तम में वो खुदा कौन है जिसके बारे में गीता जी में बोला गया है तत्वदर्शी संत की तलासकर और कुरान सरीफ में बोला गय जितनी भी मुस्लिम भाई या जितनी भी मुस्लिम विरादरी जो मुस्लिम धरम के समुधाय के लोग हैं इस वीडियो को देख रहे हैं कम से कम एक चीज का अनुमा लगा के चली कि वास्तम में जिसकी आप इबादत कर रहे हो जिसकी आप इबादत करने का तरीका अपने अप खुदा है भी के नहीं है इतना तो हम पता कर सकते हैं यदि है तो उसको साबित करो जैसे आज हम इस चीज़ को साबित कर रहे हैं कुरान मजीद के दुआरा कि कुरान सरीफ के अंदर या कुरान मजीद के अंदर उस खुदा जो खुदा कुरान सरीफ को बोल रहा है कुरान सर पूरे जहान को बुनाया, आसमान और जमीन जो कुछ इसके दर्मयान उसको 6 दिन में बनाया, और 7 दिन तकत पर जा विराजा, उसके बारे में किसी बाख़बर से पूछ कर देखो, बाख़बर उसे कहते हैं कि जो खुदा के बारे में सही सही जानकारी, सही अबादत करने का तरीका और सही वास्तम में ही खुदा के बारे में सही परिवासा जो हमें बताए उसे बाख़बर कहते है उसे बाख़बर बोल दो तत्व दर्शी संत बोल दो इस वरिये सक्ति बोल दो रहनुमा बोल दो या अवतार बोल दो या पैगंबर बोल दो या खुदा का बताया हुआ दूत बोल दो, खुदा का भेजा हुआ दूत बोल दो, ये सारी चीजी बाख़बर की डैफिनेशन होती है, इसके लावा बाख़बर की कोई डैफिनेशन है, और जो बाख़बर आज के टाइम में संत रामपाल जी महराज हैं, उनके अलावा इस पिर्थी पर तो क्या पूरे ब्रमांड में कोई नहीं है सr इसी से जुड़ा हमारा सबाल है कि इसलाम धरम है तो मुहमद जी के बात तो कोई बताया ही नहीं जए गाए कि कोई दूसरा पेगंबर आएगा मुहमद जी को अंतिम पेगंबर बताया गया है तो आप इसलाम के लोग मुस्लिम धर्म के लोग कैसे मानेंगे कि संतरापाल जी वाखवर हैं क्योंकि वो पहले ही मान सुके हैं कि मुहमद जी अन्तिम पैगंबर थे सर अकुर्डिंग टो मुस्लिम समुधाय के अन्सार यदी देखा जाये तो मुहमद उल्यु अन्तिम पैगंबर थे बट आप ये कह रहे हों कि आप कैसे कह सकते हों कि मुछम जो मुहमद ए안 अल்लाफी जो थे मुहमद صاحب जो अबादत कर तरीका मुहमद صاحب ने अपनाया था उस अबादत के तरीकों को पुरे मुस्लिम लो अपनाता आ रहा है पुरा मुस्लिम कंट्री अपनाती आ रही है बट जो ग्यान संत रामपाल जी बाखबर संत रामपाल जी महराज ने हमें बताया इसे ये साबित होता है कि जिस ग्यान के बारे में मुहमत साब को भी नहीं पता था जिस खुदा के बारे में मुहमत साब को भी नहीं पता था जिस खुदा को मौम harness साब खुदा मानकर इबादत कर रहे थे उनकी सत्साइए के बारे में मौम inlet साब को भी नहीं पता था वो उसके बारे में बाख़घभर संतरामपाल जी महराज ने हमें बताया है तो इसे ये साबित होता है कि वास्तम में आज के टाइम में कोई अगर पैगंबर है आज के टाइम में कोई इश्विर ये सकती है या अवतार है तो वो बाख़बर संतरामपाल जी महराज हैं जिनोंने वास्तम में ही खुदा का असली परिभासा बताई है सर मुस्लिम समाज में एक धर्णा बनी हुए है कि पुनर जनम नहीं होता है जबकि और धर्मों में आसंतरामपाल जी ने भी बताया है डक्टर जाकर नाइक की डिवेट में कि जो इसलाम धर्म की जो एमानता है कि पुनर जनम नहीं होता है ये गलत है पुनर जनम होता है तो स आस्तम में पुनर जनम नहीं होता है तो आपने हजरत मुहमद साब की जीवनी हमने अपनी वीडियों के माध्यम से पुरी जनता को दिखाई है उसमें जब मुहमद साब बकर नामा के जानवर के उपर बैठ के उपर गए थे वहाँ जब नमाज के लिए बोला गया था उनको तो वहाँ पर हजरत अबराहिम आदम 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 मिले थे जब पुनर जनम नहीं होता है तो वह पहुँच कैसे गए उनका भी तो वहाँ पहुचे कैसे वह क्यामत से पहले वहाँ कैसे पहुँच गय जब यह बोला जा रहा है according टू मोलवी साबों के दोरा जब ये बोला जाए कि कियामत के दिन कबल खुलेंगी और कियामत के दिन सबका हिसाब किताब होगा तो कियामत से पहले वो वहां पहुँच कैसे गए हजरत मौमत साब की जीवनी जो हमारे बाखबर संतरामपाल जी महराज ने पुरी जन्ता को दिखाई है उसमें आप देखो उसको पढ़के देखो आप कि वो जब वहां गए उन्होंने वहां नमाज के लिए बोला तो हजरत इसा लिए शलाम हजरत इबराहिम लिए शलाम हज प्रेडी मौजूद थे तो जब कियामत आई नी और तो कियामत आई नी तो उससे पहले वो वहां पहुँच कैसे गए तो इससे क्या साबित होता है इससे ये साबित होता है कि जो मुस्लिम धरम के अंदर ये जो धारनाएं चल रही हैं कि पुनर जन्म नहीं होता ये एक ज तो रासिला की ओनिया भुगतनी पड़ती हैं ये सारी चीजे परिकरिया आम जीव के साथ होता है कुरान में कहीं ऐसा लिखा है कि पुनर जन्म होगा या ऐसा कोई पुनर प्रमाने इसका कुरान मजीद के अनुसार अगर चला जाए तो सूर अम्या आयत नंबर 103 में लिख पुरी है और हम पहले भी कर चुके हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि ये परिकरिया चलती रहती है चलती रहती है चलती रहती है आप से मैं जितने भी इस वीडियो के माध्यम से जो भी मुस्लिम भाई ये देख रहे हैं या देख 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 जाता हूँ कि आप मेरी बातों पर मत जाओ आप ये कुरान मजीद है और कुरान सरीफ है जो हमारे हजरत मुहम्मस पर नाजिल हुई है आप इस किताब को आप हिंदी में इंगलिस में जो भी भासा के आप जानकार हो उसमें खरीद का आप इसको पढ़के देखो और हमारे ग्यान जो हमारे बाख़वर संतरामपाल जी महराज ने जो ग्यान दिया है कुरान सरीफ उसको मिलान करके देखो परसेंट भी कहीं कमी नजर नहीं आईगी और इसी ग्यान के अधार इस कुरान मजीद के ग्यान के अधार पर आप जो मोलवी साब हैं जो काजी साब हैं उनके ग्यान को भी तुलना करके देखो आपको निरा-निरी जूत नजर आएंगे क्योंकि उन्होंने कसम खा रख किया कि जो कुछ कहेंगे जूट कहेंगे जूट के सिवा कुछ नहीं कहेंगे अगर वो सच्छाई इससे पहले बता देते तो हम एक दूसरे के परती ये ना सोचते कि ये धरम गलत है या ये समाज गलत है ये धरम गलत है ये समाज गलत है किताबे सारी ही खुदा के बारे में बता रही है चाब वो पवितर कुरान सरीफ हो चाब वो पवितर रिगवेद हो यजरुवेद हो, सामवेद हो, अर्थवेद हो या पवितर बाइबल हो या पवितर गीता जी हो ये सारी किताबे ही कुरान कुरान और कोरे तिंजिल जबूर ये सारी किताबे ही खुदा के बारे में बताती है केवल एक ही किताब को सब कुछ समझ के बैठ जाना की केवल एक ही किताब हमें उस खुदा के बारे में बताएगी तो ये गलत है एक सब्जेक्ट के पास होने से आप ना तो आप अपना future बना पाओगे ना आप उस degree को या उस certificate को ले पाओगे जिस certificate की आपको आपके future में जरूरत है तो हमें खुदा की अबादत इस संसार में इस जहान में इस स्यातानी लोक में जरूरत है तो उसके लिए हमें सारे subject को पढ़ना पड़ेmeal और सारे subject में पास होना पड़ेगा तब जाके हम उस खुदा के रास्ते को अपना सकते हैं और उस खुदा के भेजे हुए बाखबर की पहचान कर सकते हैं वो बाख़बर संत रामपाल जी महराद है जिनों ने कुरान मजीद पवितर गीता जी चारो वेद सभी सास्त्रों का जो गहरे से गूर से गूर ग्यान जो है हमें सिंपल वे में बता दिया ताकि हम उस खुदा कि उस फर्वर्दिगार की उस अल्ला ताला की पहãyचान कर सके और उसकी इबादत कर सके सर एक हमारा अगला सवाल आप से है कि इसलाम धर्म के सबसे बैवाधत मुद्दा है कि जो मास्खाने का है जो बक्रे काटने का है उंट काटने का है मतलब कोई भी बड़ा सा बड़ा जानवर काड़ देते हैं तो क्या एक अल्ला ऐसी जाज़ा दे सकता है क्योंकि अल्ला के भी बच्चे जो जीव जनतु है वो भी अल्ला के ही बंदे हैं तो क्या अल्ला ऐसी जाज़ा दे सकता है islam में कि वहीं आप बकरे काटो उन्त काटो जो भी आता है गाय काटो तो क्या आपको लगता है और आप यह भी बताएं कि हज़रत was जी जो हुए थे क्या उन्होंने कभी बकरे का कतल चैंड़त का कतल घाय का कतल किया था? सबसे पहले तो तो ये कुरुबानी जो है आने वाले समय में अगस्त में बकराईद आ रही है, मुसलिम समुधा का एकार होता है, मुसलिम दर्म का, तो ये बकराईद जो है, हजरत इबराहिम आलुए श्यूम एक पेगंबर हुए थे, उन्हों को रात को सुपन आया, उनको रात को सौपन आया कि कोई अद्रिश्य सक्ति उनसे ये कह रही है कि अपने सबसे प्यारी चीज को कुर्बान कर दे कुर्बान कर दे अब उन्होंने ये सोचा अपने आप ही उन्होंने ये सोच लिया कि सबसे प्यारी चीज इनसान की उसकी उलाद होती है तो वो अपनी उलाद को लेके चल दिये चल दिये तो जहां उलाद को लेके चले तो वो जंगलों में गए बहुत सी जगह ये मिसाल आ रहे है जंगलों में गए बहुत से ये कहते है कि वो पहाड़ों पे चलेगे ठीक है किलियर किसी को पता नहीं पर अगर वास्तम आकिकत को देखा जाये तो वो जंगलों में गए थे अपने बच्चे को लेके और वो जंगले ले जाके उसने अपने बच्चे को उल्टा लिटा दिया उल्टा लिटा कि अपनी आखों में पट्टी बांद ली वो पट्टी भी इसलिए बांदी कि उसका लगाओ था उसके अंदर ताकि वो उसके उपर छुरी ना चला सके जब उसने वो छुरी चलाए तो एक वाक्या आया है जैसे according to मौलवी साब काजियों के साब आया कि वो छोरे बच्चे की गर्दन से हटके वो दुम्बे में जाके लगी अब दुम्बे का मतलब लकडी का टुकडा भी होता है दुम्बे का मतलब भेड़ भी होता है बेड़ का बच्चा भी उन्होंने दुम्बे का मतलब तो वहां कहते कि बेड़ का बच्चा जो है जिबै हो गया यानि कि बेड़ का बच्चा जो है की गर्दन कट गई अब वाक्या ये है अब इसमें ये कह दे कि जब से ये कुर्बानी का जो है वो चलने लगया पर हकीकत क्या है हकीकत ये था कि खुदा ने परिक्षा ली हजरत इबराहिम अलेशलाम की सबसे प्यारी चीज़ को मेरी राह में कुर्बान कर दे उन्हों का गलत तरीका था उन्होंने अपनी बुद्धी से ये लगा लिया कि खुदा जो है मेरे बच्चे की कुर्बानी मांग रहा है यानि की मेरे बच्चे का सर मांग रहा है तो खुदा को यदी मनजूर होता तो बच्चे का ही सर कटता तो इसका मतलब खुदा को कुर्बानी मनजूर ही नहीं है ठीक है दूसरी बात ये अब आबा के आता है हमारे पैगंबर जो लास्ट और फाइनल है वो जो हमारे हजरत मुहम्मद अल्हालाहु अल्हालाहु उनकी जीवनी में आप ये बता दो कि कबीर बोद के अंदर भी हमारे कबीर साहिब सद्गूर रामपल जी महराज ने बता रखा है बाकबर संत रामपल जी महराज ने कबीर बोद के अंदर दिखा रखा है नभी मुहम्मद नमसकार है राम रसूल कहाया एक लाक असी की सोगन जिनों ने नहीं करद चलाया तो ये वाणिया बाख़बर संत्रामपाल जी महराज ने कबीर बोध के अंदर से हमें बताया है इसका मतलब क्या है कि उसने अपने जीवन काल के अंदर कभी भी किसी भी जानवर की जिवे नहीं करा किसी भी जानवर को कुर्बानी नहीं दी जब हम फोलो मुहम्मद शाब को कर रहे हैं हम अपने नभी को फोलो कर रहे हैं तो नभी की बातों को हम कितना तवज्जो दे रहे हैं क्या ये कभी जिंदगी में हमने किसी मुस्लिम भाईयों ने सोचा है नहीं सोचा हम एक आयत पढ़ते हैं अजब लाहिमन शेयतानी रजिम बिश्मिल्लाई रह्मानी रही बक्रे की गर्दन के उपर छुरी चला देते हैं इस आयत का मतलब क्या है कि शुरू करता हूं खुदा का नाम लेकर जो बड़ा महरबान और नहायत रह्म वाला है तो उस गर्दन पे जब हम इस आयत को पढ़के चला रहे हैं इस सूरे को पढ़के उसकी गर्दन पे छुरी को चला रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि क्या उस गुने का हगदार खुदा हो गया उस गुने का हगदार खुदा तो नहीं हुआ जब खुदा ने कुरान मजीद के अंदर या कुरान मजीद को बोले वाला खुदा या मुहमज साब की जीवनी के अंदर या मुहमज साब के पूरे जीवन काल में कहीं भी किसी भी चीज को कतल नहीं किया जाता था जीवन नहीं किया जाता था तो हम इन चीज़ों को क्यों कर रहें फिर हम यह सोचते हैं कि यह KHUDA का आदेस है यह केवल हमारे मोलवी साब काजियों का आदेस है ना कि KHUDA का आदेस है जिस दिन हम इस बात को समझ जाएंगे उस दिन हमें वाक्द कमी पता लग जाएगा कि जितने बकरों की या जितने मुर्गों की जितने गायों की या जितने चार पैर के जानवरों की हम जिवे कर रहे हैं उनका कितना भारी गुना हमें अपनी जिंदगी के अंदर और आने वाले यहां से जब हम इंतकाल होने के बाद जब हमें भुगतने पड़ते हैं वो कितन आजी जैसा कि आपने बताया आपके पैगंबर को सपने में या फिर एक अंतर ऐसी अद्रश आवाज आई कि वही अपने प्यारी चीज़ को कुरवानी दो तो उन्होंने अपने लड़के की कुरवानी देने के लिए चले तो फिर सारा मुस्लिम समाज है तो जो वक्रीत पे लड़कों की कुरवानी की को देते हैं या अपने बख्रों की की रवानी को देते हैं वहाँ पर वो ये कह रहा है कि कुरान सरीफ को बोलने वाला है खुदा या फिर वो निराकार सक्ती ये कह रही है कि वहाँ पर जाके किसी के जो एक इबराहिम अलई शलाम को स्वैपन आया और उसने अपने बेटे की कुर्बानी देने के लिए गया और उसका बेटे की भी कुर्वानी को मंजूर नहीं किया मंजूर नहीं किया और वो खुदा एक बकरे की एक भेड की या गाय की कुर्वानी मांगेगा ऐसा कुछ नहीं था खुदा कभी किसी को आदेश नहीं देता ना खुदा ने कभी किसी की हत्या के लिए बोला आना खुदा ने ये बोला कि जिवै कर दो, ऐसा कुछ आदेश नहीं है कुरान सरीफ के अंदर, खुदा जो है, वो खुदा तो ये कहता है कि सभी खुदा के बच्चे हो, खुदा की पैचान करके, और बाखबर संतरामपल जी महराज की पैचान करके, खुदा की अबादत को ग्रैन करो और खुदा की अबादत करके अरजनत में जो, सहजाद खान जी मेरा आपसे सवाल, अगला सवाल है, क्या मास खाना, खुदा का आदिस हो सकता है, जो पूरा मुसलिम समाज मास खा रहा है, आप तो हिंदू भी खाने लगे हैं, इसाई भी खाने लगे, इसाई त इस चीज़ को समझ रहा है, जबसे संद्राम पाल भी की सरण में आप आए हैं, कोई मुसल्मान धरम के अंदर जो मास खाने का प्रावधान है, और उसको मौलवी साब या काजी साब ये कहते हैं, कि कुरान सरीफ को बोलने वाला, खुदा मास खाने के लिए बोल रहा है, जैसे तोरेत है, इंजील है, जबूर है, जो कि आज उनका रूपांतर बाइबल है, जिसमें ये बोला गया है, कि उस खुदा ने, उस परवर्दिगार ने, उस परमेशवर ने, हमें फलदार विरक्स, फलदार फल खाने के लिए बोला गया है, मास खाने का आदेश जो है, कुरान सरीफ के अंदर जो बताया गया है वो सैतान का है ना कि खुदा का है आप एक बात मानिए हजरत मुहम्मद सहाब जो सबसे बड़े हमारे नभी थे उनसे बड़ा मेरे के हाल में कोई सचा मुसल्मान इस जहान के अंदर नहीं है ना उनके जैसी अबादत करने वाला कोई है तो उन्होंने भी तो मास को निछ हुआ उनके एक लाका सी हजार सिस्य हो गए उन्होंने मास को निछ हुआ जो कि हमारे बाकवर्स अंतरामपाल जी महराज ने भी उनका иновप निन्मेंस दिया है ये बाज भी उन्होंने मास काने कादेश ने दिया और जितना भी आज का जो मुसल्मान समाज है वो हमारे मुहम्मद ﷺ के बतायी लुक्त पेश चलता है ये बताते हमें मौलवी साथ बट उनके बतायी हुए मारेश लुक्त चलने से पहले उनके जुक्रम है उन्होंने मास को नहीं काई और ये मुसल्मान काते हैं तो आप बताएए खुदा का आदेस का है अगर खुदा का आदेस तो मुहम्मद साब ने भी तो फोलो करना था अगर खुदा का ये आदेस होता ये सैतान का आदेस है ना कि खुदा का आदेस है कुरान में लिखा हुआ है तो आपको क्या लगता है कुरान में सेंतान आदिस कर रहा है देखो कुरान सरीफ जो है उसमें अगर कुरान सरीफ पूरी तरीके से ही कम्प्लीट बुक है तो कुरान सरीफ के बारे में, कुरान सरीफ बोलने वाला खुदा ये नहीं कहता कि उस खुदा के बारे में किसी बाख़बर से पूछ कर देखो सबसे पहली बात तो अगर हम कुरान सरीफ को ही एक complete book मान के चलेंगे तो हम उस खुदा की इबादत का तरीका और उस खुदा के बारे में कभी जिन्दगी में हमें पता ही नहीं चल पाएगा उसके बारे में तो हमें ये फोलो करना है कि कुरान सरीफ को बोलने वाला खुदा जो कि मौम्म साथ को ये डारेक्शन दे रहा है कि किसी जिस खुदा के बारे में जानना चाहता है या जिसने आस्मान और जमीन जो कुछ इसके दर्मियाने 6 दिन में बनाया सात्वे दिन तकर्च पर जाविराजा उसके बारे में किसी बाख़बर से पोछ कर दे तो कुरान सरीफ का ग्यान तो भाई साब यही है कि कुरान सरीफ का ग्यान यही कहता है कि हमें उस बाख़बर संतरामपाल जी माराज की तलास करनी चाहिए तो हमें सचे खुदा की अबादत करने का तरीका बताएगा सर जैसा कि आपने बताए हुई कुरान में सैतान नमास खाने कादेश दिया तो सैतान ऐसा क्यों करता है सैतान इसलिए करता है क्योंकि सैतान नहीं चाहता कि हम अपने जन्नत में वापिस जाए सैतान नहीं चाहता कि हम उस परवर्दिगार की पहचान कर ले सैतान नहीं चाहता कि हम उस बाख़बर संतरामपाल जी माराज की पहचान करके उसके दुबारा बताए हुए भगती साधना को ग्रैंड करके और उस कबीर खुदा की इबादत करे जहां जाने के बाद जहां वो कबीर खुदा जन्नत में विराजमान है और जहां जाने के बाद हम इस दुबारा सैतान लोक में नहीं आएंगे यह सैतान चाहता है ताकि हमें वो मास अहारी बना दे आप एक बाद बताओ आज के टाइम में सभी समाज के समुदाई के लोग मास खाते है यदि मुस्लिम समाज मास को छूतानी तो कोई भी धरम या समुदाई का लोग मास को नहीं खाता सहजाद जी जैसा कि आपने बताया कि जो कुरान है वो कम्प्लीट बुक नहीं है तो जो कुरान की दोवारा जो साधना है चल रही है जैसे पांच रोज की नवाज होती है और बकरीद होती है और कई परकार की ईड होती है रमजान होता है तो क्या ये साधना गलत है जैसा कि मुस्लिम समाज के अनुसार आपने देखा कि इसमें पांचो टाइम की नमाज पड़ी जाती है दो परकार के तोहर मनाए जाते हैं रोजे रखे जाते हैं ठीक है तो आप यह देखे इससे इनकी जिन्दगी में क्या बदला हुआ आया है इससे इनकी जिन्दगी में क्या परेशानियां खतम हुई है इनसे बड़े यही यही साधना जो है हजरत मुहम्मत स्लिल्लाहु अलही जो हमारे पैगंबर थे जो हमारे नबी थे जो खुदा के अकोर्डिंग टू मौलवी साब के खुदा के बहुत प्यारे रसूल थे संताने प्राफ्ट हुई जिनमें से जो तीनों लड़के उनके आँखों के सामने इंतकाल को प्राफ्ट हो गए पूरी जिन्दगी उन्होंने दुखों का वैतित करने लगए और इमान को फैलाने की पूरी कोशिश करी और पूरी जिन्दगी दुखों में वैतित करे लास पड़ा पूरे जीवनकाल के अंदर तो आप ये बताइए कि लोजिक है कि जब उन्होंने इतनी परेशानियों का सामना करना पड़ा एक पैगंबर होने के नाते एक रसूल होने के नाते एक खुदा के नुमाइंदे होने के नाते तो आज ये मुस्लिम समाज ये क्यों सोचता है कि इनकी परेशानिया उस इबादत से ठीक हो जाएगी बाखबर संतरामपाल जी महराज जो है वो केवल मुस्लिम समाज को नहीं वो सभी को ये कहते हैं कि जो मुस्लिम समाज के पवितर गरंत है कुरान सरीफ उसके अकोर्डिंग चलो और उसमें जो बताया गया है उस बाखबर की तलास करो वो बाखबर ही उस खुदा के बारे में बताएगा जिससे तुमारी सारी परेशान यह दूर हो जाएगी जैसे आज के ताइम में इतने कैंसर हो रहे इतने रोग हो रहे हैं मुस्लिम समाज में मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा घर बचाओगा जहां दुखों का पाड़ ना होगा और आज जो बाखबर संतरामपाल जी महराज से सिशे जुड़ रहे हैं ना वो कोई हिंदू है ना कोई मुसल्मान है केवल वो मानव है और उनको केवल बाखबर संतरामपाल जी महराज उस परमपिता परमेश और उस खुदा की इबादत करने का तरीका बताता है बताते हैं ज्यान देते हैं और भक्ती करवाते है ताकि उनका जो दुख है चा पिछले जनम का हो चा किसी को डोक्टर ने 5 दिन के बाद मरने के लिए बोल दिया हो चाध डोक्टरों ने जवाब दे दिया वो भी आज पूरी तरीके से स्वस्तो थोरे हैं ये है खुदा का करनाम को खिए इनसान के कम जो बाख़बर संतरामपल जी महराज बता रहे हैं वो करना है। सहजाद जी मुझे एक चीज बता एक है आप इसलाम धरम को मुस्लिम धरम को बदनाम को नहीं कर रहे हैं। देखो सर हम बदनाम नहीं कर रहे हैं। केवल ये बता रहे हैं कि मुस्लिम धरम अच्छा है मुस्लिम समाज गलत है हम केवल ये बता रहे हैं जिस समाज के अंदर पहले दारू की दारू नहीं पिया सराब को हराम समझा जाता था सारी चीजों को हराम समझा जाता था आज उस पहले अगर सराब का हिस्सा किसी अंग गिर जाये करता था तो उस सरीर में से उस अंग को काट दिया जाता था जहां पर सराब को इतना हराम समझा जाता है वहाँ पर इस तरह की मास खाना या फिर असलील हरकते करना या फिर डांस वाजी करना या जो भी ये सांसारिक चीजे हो रही है उनको इन्वोल करके और ये कह दे कि ये खुदा का अदेश है हम इस चीज को गलत कर रहे हैं कि कुरान पूरा मुसलिम समाज जो है कुरान सरीफ के अनुसार बोला गया जो है ज्यान उसके अनुसार नहीं चल रहा बस इतना वयाता हम किसी धरम को बदनाम नहीं कर रहे हम किसी समाज को बदनाम नहीं कर रहे हम समाज में जो गलत कुरूतिय को बदनाम कर रहे हैं हमारा धरम और समाज से कोई वास्ता नहीं हम तो केवल ये बताते जीव हमारी जाती है मानव धरम हमारा हिंदू मुस्लिम सिक इसाई धरम कोई नहीं नियारत जो कि हमारे बाखवर संत्रामपाल जी महराज का नारा है सर एक चीज़ और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो ये कुरान सरीफ का ग्यान है जैसे आप बतारे उबरबर की सैतान अगर अगर आपके पास में कुरान मजीद है तो आप उसको खोल के देखो आपको पांचवे पेज़ पे मिलेगा कि कुरान सरीफ उतरने का संग्र मतलब कुरान सरीफ किस परकार उतारी गई थी कुरान सरीफ किस परकार नाजिल की गई थी सबसे पहली नाजिल हुई थी कि कुरान सरीफ को बोलने वाला खुदा अपना एक फरिस्ता बेचता है जिसका नाम है जिबराईल अलेशलाम उसमें विवरन आता आगे तलके कि वह एक वही लेका आता है जिसमें घंटी जैसी मालूम होती है यह मुहमस साब को इतना कश्ट होता था इसमें कि मुहमस साब खुद इस बात को बोल रहे हैं उसके अंदर कि इसमें उनकी जान सी निकल जाती है तो आप बताएए क्या यह खुदा का काम है आप एक रहमवाला एक तरह बोलरे है अवजुद पिल्खिक का न nationally पुरू करता हूं खुदा का नाम से जो बड़ा महरबान और रहमवाला है तो किया यह नहीं रहम के काम है? तो इससे यह साब्त होता है कि खुदा जो गुरान स्रीफ को बोलने वाला ग्यान है ये कुरान स्रीफ को जो बोला गया है या नाजिल की गई है वो बड़ा कष्ट दाइक था क्योंकि हजरत इबराहिम अलेशलाम जो थे उन्हों ने सबसे पहले मुहम्मद साब को आके बोला इकरा एकरा का मतलब है कि तुम पढ़ो मुहम्मद साब ने कहा कि मुझे पढ़ना नहीं आता तो उन्होंने क्या करा कि उन्होंने कई तरीके अपनाए या तो उनके अंदर गुज जाये करते थे उनके अंदर जिसम के अंदर चले जाये करते थे वो बोल दिया करते थे या फिर उनके अपने आप से चाती से चाती मिला लिया करते तो उनके सरीर के अंदर ऐसे प्रेतवत गुचने के बाद तो बोल दिया करते थे कई कई जगे तो मुहमद साब ने कुरान सरीफ के अंदर ये वाक्या भी आया है कि उनको इतना कश्ट होता था कि उनका ऐसा लगता था कि आज उनके पिराण ही निकल जाएंगे तो आप बताईए कि कुरान सरीफ को बोलने वाला खुदा वो खुदा है या सैतान है या क्या है या आप कुद समझदार हो कि खुदा खुदा जैसे काम करता है और सैतान सैतान जैसे काम करता है सर जो मौलवी है जो विस भर में विस भर में जो मुस्लिम समाज ठैला जो बड़े-बड़े मौलवी है तो क्या उनको आपको नहीं लगता है वो इन चीजों का आप समझना चाहिए और घ्रम गृड़ों के ग्यान कुरान का खूल के बता रहे हैं तो क्या उनको समझने की जूरत है इस चीज़ को कि संत्राम पाल जी कोई सलग बता रहे हैं क्या है इस चीज़ उन्होंने समझने कुशिस्टी तो मैं तो मेरी अगर बात अगर पूरा जहान सुने मैं तो यह कूँ पूरा हिंदुस्तान इस चीज़ को सोचे, पूरा हिंदुस्तान के अब पूरा वर्ड इस चीज़ को देखे, कि वास्तम में बाखबर संत्रामपाल जी महराज का जो ग्यान है, वो और धर्म गुरुवों के ग्यान से अलग क्यों है? उसका रीजन क्या है? स संत्रामपाल जी महराज को कुरान सरीफ के बारे में या कलाम-पाक के बारे में पूरी तरीके से नौलिज नहीं है, या फिर उनके दिमाग में एक बहुत सी बाते चलती है, कि ये हमारे धरम से नहीं है, या फिर ये मुसल्मान नहीं है, इनको हमारे धरम की नौलिज नहीं है तो मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि यदि ये बात है तो आज तक इन मोलवी साबों ने ये क्यों नहीं बताया कि संद तूरत फुरकानी आयत 52-69 में कुरान स्रीफ को बोलने वाला खुदा मुहम्मद साब को ये कह रहा है कि उस खुदा के बारे में किसी बाकबर से पूछ कर देगो क्यों नहीं बताया आज तक आज तक क्यों इस चीज को इसको अंधेरे में रखा गया और आज बता दो कि वो बाकबर संत रामपाल जी महराज नहीं है कौन है अगर आज ये बता दे कि वो बाख़बर संत रामपाल जी महराज नहीं है उसका परमानित कर दे तो हम उनके पास चले जाएंगे जो ये बताएंगे वो बाख़बर कौन है और बताईए क्योंकि आज तक किसी ने बताये नहीं ये तो संत रामपाल जी माराज वो बाखबर रूप में इस पिर्फियू पर आए ठीक है उन्होंने उस कबीर खुदा के बारे में ये बताया और सभी सद्गरंथों का रिफरेंस लेके ये बताया कि गीता जी में ये लिख रहा है कुरान सरीफ में ये लिख रहा है तोरे तिंजिल जबूर किताब के अंदर ये लिखाओ आज तक इन्होंने कुरान सरीफ के बारे में पूरा तरजुमा हमें नहीं बताया मोलवी साबोंने और बाख़बर संतरामपाल जी महराज ने तो जो तीन किताब पिछली नाजिल हुई हैं, पौरे तिन जिल जबूर, उनके बारे में तक बता दिया, तो इन्हों ने तो हमें कुछ बताये ने, इन्हों ने तो कसम खा रखी है, जो कुछ कहेंगे जूट कहेंगे, जूट के सि की चनोती को सुईकार किया था जो बहुत चैलेंज करते थे तो बाद में पिक्रण आया कि वह मुस्लिम समाज ने डाक्टर जाकर नायक को अपने समाज से निकाल दिया तो वह मतलब काफिर है इस तरह की सारी चीज़ें बात सामने आई थी तो जो उनकी डिवेट थी संतर रा कि संथ रामपाल जी जो दिखाया साही था या डाक्टर जाकर ने गलत था सबसे पहली बात तो अशर आपको मैं ये बताना चाहता हूआ अग्यप मँस्थ कर और जाकर दिये गए RPG के माध्यम से बाखबर भी है मैं डोक्टर जाकिर नाइक से कोई वास्ता नी है मैं यह कहता हूं कि डोक्टर जी माराज ने कुरान मजीद का ग्यान समझाया है, कुरान मजीद को खोल के दिखाया है, ना कि डॉक्टर जाकिर नायक को खोला है, कुरान मजीद के अंदर जो बाते लिखी हुई है, कुरान मजीद के अंदर जो आयतों का तर्जुमा कर रखा है, वो कुरान मजीद को खोल क है जो डोक्टर जाकिर नायक साब जी ने डिबेट के लिए अमंत्रित कर लिया और एक बाख़बर संतरामपाल जी महराज जिसका किसी को नहीं पता था जिसका ये भी नहीं पता था कि वह वह एक मुस्लिम समाज से नहीं क्योंकि हमें रख दिया और आज मुस्लिम भाई ज्यान को इगनोर करके डोक्टर जाकिर नायक को पकड़े बैठा है और वो डोक्टर जाकिर नायक को इगनोर करके अगर कलाम पात कुराम सरीफ के ज्यान को पकड़ ले तो उसकी जिन्दगी में चेंजिंग आ सकती है जैसे बाखबर संत्रामपाल जी महराज की नाम लेने से या सरन ग्रैन करने से या उसके द्वारा बतायों खुदा की अबादत करने से सबकी जिन्दगी चेंज हो रही है उसी परकार उन भाईों से भी मैं यही प्राथना करता हूँ मेरी यही दरख्वास है कि आप भी डाक्टर जाकिर नायक को इग्नोर करके जो बाख़बर संतरामपाल जी महराज ने उस डिबेट के अंदर कुरान सरीफ के ग्यान को खोला है उस ग्यान को फोलो करके उस खुदा की पहचान करो और उस खुदा के बता हुए बाख़बर की पहचान करके और इबादत करके और जन्नत में जाने की त्यारी करो सर जिस तरह से आप संतरामपाल जी की शरण में रहते क्या और भी मुस्लिम समाज हो चा हिंदू समाज का बंदा हो चा किसी भी धरम का बंदा हो आज का जो मनुश्य है वो पढ़ा लिखा है शिक्षित है अनपड़ ही नहीं आ सकता अनपड़ता भी आएगी अनपड़ता के कारण ही आज लग मुस्लिम समाज जो है उस खुदा की पैचान नह ये मत देखो दॉक्टर जाकिरना एक अपना रीफरेंस दे रहे थे और संतरामपाल जी महराज उस कुरान सरीफ का रीफरेंस दे रहे थे जो कि केवल मुसलिम समाज पर लागू थी और मुसलिम समाज के लिए थी और मुसलिम समाज के लिए ही वो नाजिल की गई थी जो कि मो को समझे उस बाखबर की पहचान करें और उस khuda की पहचान करके उस बाखबर से बता हुए उस खुदा के भक्ति मारक को अपना आकर उस जननत में जाने की कोशिश करें सहिजाद जी के उपसे अगला सवाल यह कि जैसा कि आपने बताया बाखबर सन्ट कारी aí रखते आ हैं तो यह कैसे माना जाए कैसे पहाँ आ जाए कि संतर रामपाली जो भक्ति विधी बता रहे आ हैं जो खोडा की डाफिनेशन बता रहे हैं वह सही है कैसे कैसे उस सीज खो भाड़ पाएगा जान पाएगा सर आपके चैनल के माध्यम से मैं ये बताना चाहता हूँ कि आपने केवल एक पहले को देखा है एक पहलू को देखा है आपने ये नहीं देखा कि सहजाद जो है जो मैं सहजाद जो हूँ वो चलतो मैं कुरान सरीफ के अकोडिंग ही रहा हूँ और उसका रीजन ये है कि हमारी कुरान सरीफ के अंदर ये बताया गया है और पवितर गीता जी में भी ये बताया गया है कि जो बाख़बर होता है या जो तत्व दर्शी संत होता वो तीन परकार की भक्ती देता है जैसे अध्याए नंबर साथ के सलोक नंबर 23 में ओम तत्सत और इसी परकार आयत नंबर 42 के आयत नंबर 42 के आयत नंबर 1 में एन सिन काप जो ये तीनो साधना के बारे में बताता है वो बाख़बर होता है और वो बाख़बर संतरामपल जी महराद ने ही हमें बताया है तो मैं चलतो कुरान सरीफ के ही according रहा हूँ बट आप ये कहते हो कि मैंने मुस्लिम धरम को छोड़ दिया या मुस्लिम मुस्लिम धरम को नहीं छोड़ा मुस्लिम धरम के अंदर जो साधनाय चल रही थी जो वास्तम में जो तरीका था इबादत करने का वो छोड़ा है और सचे खुदा का तरीका अपनाया है इसके लिए आवा ना तो मैंने कोई धरम छोड़ा है ना मैंने कोई समाच छोड़ा है सहईजार जी एक तरह आप कहे रहे हैं कि आपने इस्लाम धर में नहीं छोड़ा है। दूस्री तरह आप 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 कहा रहे हैं कि संत्रामपाल जी की द्वारत वह भक्ती है clearly कर रहे हैंועर कर संत्रामपाल को कवीर सहाइब की वहट बसाइब बताते न चाहता हूँ कि आप एक पैलो को देख रहे हो मैं आज भी कुरान सरीफ के दुआरा बताएगे ही भक्ती मारक कर रहा हूँ अगर किसी भाई को ऐसा लगता है कि सहजाद ने मुस्लिम धरम को छोड़ दिया सहजाद ने मुस्लिम धरम को नहीं छोड़ा सहजाद ने मुस्लिम नमबर 22 के अंदर जो ayn सीन काफ का विवरन है और उसी परकार अध्याय गीता जी का अध्याय नमबर 17 के सलोक नमबर 23 में जो ओम तसत्त का विवरन है ये तीनों जो किलियर बता देता है वो ही बाखबर होता रोगो बाखबर संतरामपल जी महराज ने ही हमें बता है इसी पर बाखबर संत्रामपल जी महराज बताते हैं उसको पाने की विदी भी एक है जो बाखबर संत्रामपल जी महराज बताते हैं वो खुदा भी एक बताते हैं उसको पाने की विदी भी एक बताते हैं और नियम भी एक बताते हैं और सभी मानों समाज को एक करने की कोशिश में पड़ो और आप अपने गीता जी को और जितनी भी किताबे नाजिल हुए हमारी इस सझुपर की पहचान करो। आप खुदा को पाने की और प्राप्त करने की, देखने की बात कर रहे हो। जबकि इसलाम धर्म है तो खुदा को वेचून बोला गया। या बेजून है, खुदा ने तो कुरान स्रीप को बोलने वाला है, खुदा तो ये कह रहा है कि वह खुदा जिसने आसमान और जमीन को छे दिन में बनाया, और सातवे दिन तकत पर जा विराजा, उसके बारे में किसी बाख़वर से पूछ कर देखो, तो खुदा निराकार हुआ कहां खुदा तो सब कुछ बना कर छह दिन में साथवे दिन तकत पर जा विराज़ गया उस जन्नत में जा के बैठ गया तो खुदा निराकार का है और दूसरा ये है कि इन्हों के पास में वो भगतिविदी है यह नहीं इनको भगतिविदी है यह नहीं कि जो यह खुदा को देख सके इन्हों ने जो साधना जो इन्हों ने अपने साधना जो चला रखी है पूजा करने का तरीका जो बना रखा है केवल मैं मुस्लिम धर्म के बारे में नहीं बता रहा है मैं जितने भी धर्म है ये हिंदू-मुस्लिम्सी किसाई ये सभी खुदा को भगवान को या इस्वर को निराकार मानते हैं इनका रीजन ये है कि इनको वो बाख़बर नहीं मिला ना इनको वो तत्वदर्शी संत मिला जो ये बता सके कि खुदा साकार है ना इनके पास वो भगती विदी जो ये बता सके कि खुदा साकार है ये जब इनके पास में ये भगती विदी नहीं थी तो इनसे जब पूछा गया कि खुदा साकार है या निराकार है तो इनको वो चीज नहीं मिली तो इनके लिए वो निराकार है और आज बाख़बर संत्र यही का रख्या है कि जो कुछ कहेंगे जूट कहेंगे जूट के सिवा कुछ नहीं कहेंगे वास्तम में कबीर जो है खुदा साकार है सर एक पिक्रण और आता है कि वहाँ पे जिन्दा मात्मा की बात आ रही है कुरान में कि आप उस जिन्दा पर भरोसा रखो तो ये जिन्दा महात्मा जिन्दा कौन थे जो मौमद जी को मिले थे मौमद सललालहु अलही वसल्म जो हमारे प्यारे पेगंबर नभी थे जिन्होंने इसलाम धरम को फैलाया उनके बारे में एक वाक्या आता है कि मौमद साब को वो जिन्दा महात्मा के रूप में मिले अब ये वाक्या क्या है ये वाक्या ये है कि जब मौमद साब जो थे अपने सिश्यों के साथ बैठे हुए थे या मुहमद साब जो थे अपने सिश्यों के साथ बैठे हुए थे तो क्या हुआ था कि एक मुसलमान जो था अपने बकरे बच्चों के साथ में जा रहा था तो एक तगड़े बकरे ने एक नॉर्मल बकरे को आपस में लड़ाई होगे जिसकी कारण से नॉर्मल बकरा जो है वहीं इंतकाल को प्राफ्ट हो गया तो वो मुसल्मान रोने लग गया था जब वो मुसल्मान रोने लग गया था तो मुहमत साब वहां बैठके जो साधना कर रहे थे उठके आया और बोले कि मुसल्मान मुसल्मान होके रोता है तो उन्होंने उस बकरे के पीट पे हात थप थपाया और उस बकरे को जिन्दा कर दिया ये वाक्या जब स्टार्ट हुआ था तो सभी उस उस बकरे चराने वाले ने सभी को सोचित कर दिया कि मुहम्मद साहब ने जो है मेरे मरे हुए बकरे को जिंदा कर दिया तो कोई भी बंदा उसकी बात पर विश्वास नहीं कर रहा था तो एक दिन मुकरर किया गया उस दिन मुहम्मद साहब ने ये कहा था कि मैं एक गाये काटूंगा और उसको दुबारा जिंदा करूंगा तो वहां हजारों की संख्या के अंदर लोग बाग इखटे हो गए थे इस वाक्य को देखने इस नजारे को देखने के लिए तब वहां जब वो आये थे तो वो जिंदा महात्मा के रूप में मिले थे केवल मुहम्मद साब को दिखाई दे रहे थे और किसी को दिखाई ने थे इसलिए बार बार कुरान सरीफ के अंदर ये जिकर आता है कलाम पाक की बहुत सी आयतों के अंदर ये जिकर आता है कि पैगंबर उस जिन्दा महात्मा के उपर विश्वास कर वो जिन्दा महात्मा के उपर विश्वास कर तो वो जिन्दा महात्मा वो कबीर खुदा थे जिन्नों ने आके मुहमद साब की गाये को जिन्दा किया और मुहम्मद साहब को बोला कि भगती करो, खुदा की अबादत करो, फिर भी मुहम्मद साहब किसी कानवस नहीं माने और उसके भगती से वंचित रहे गए। सभी स्रिष्टी को रतना के रहे और साथवे दिन तकत पर जा विराजा, बट आगे चलके बहुत सी किताबों के अंदर, कुरान स्रीफ के अंदर, या अपनी बाइबल के अंदर, या तोरेत इंजिल, जबूर के अंदर भी कहीं भी मास खाने का प्रावधान बोला गया है, त उसकी सारी चीज करके और साथवे दिन उसकी चाबी अपने बेटे को दे के चला जाए, और आगे चलके उसका बेटा, उस मकान के नकसे को चेंज कर दे, और उसका ही प्रावधान उसके बाप को दिया जाए, या उसका जो नकसा चेंज करा, उसका जिम्मा उसके पिताजी क दिएका जाये तो ये गल्त है ये आगे चल के ये सैतान का लोग ता सैतान ने ये चीजे मांगी ती तो सैतान को सारी चीजे सुख सुवीधा देने के बाद वो कبीर परमेश्वर वो कबीर खुदा अपने उस जन्नत में जाके विराजमान हो गे और उसके बाद में आगे चलगे अगर किसी भी किताब के अंदर या किसी भी गरंट के अंदर मास कहने का प्राबधावन है तो वो सैतान का है नाकी कबीर खुदा का है उस सचे खुदा ने केवल हमें फल कोने के लिए बोला है और हरी सबजिया खाने के लिए बोला इसके लावा उस सचे खुदा ने कुछ नहीं बोला बलकि ये जो आगे चलके उन्होंने इस जहान को सैतान को देखे क्योंकि सब को पता है जितने भी मुसलमान भाई इस वीडियो को देख रहे वो सब जानते हैं कि हम अपनी गलती की वज़े से इस लोक में आए और ये सैतानी लोक है उसके बारे में बाखबर संतरामपाल जी महराज बता रहे हैं और उनसे आईए और लाखों मुसलमान जो है हमारे वीडियो को देखके हमारे चैनलों को देखके हमारे जो बाखबर संतरामपाल जी महराज के सत्संग को सुनकर लाखों मुसलमान जो है केवल हिंदुस्तान के नहीं अधर कंट्रियों के मुसलमान भी मंगवा रहे हैं उन बुकों को पढ़के बाखबर संतरामपाल जी की सरण में आ रहे हैं और लाखों जो करोडों कष्टों से दुखी थे उन कष्टों का निवारन बाखबर संतरामपाल जी महराज की सरण में आके उनके हो रहे हैं और आप इंट्रू भी देख रहे हो तो मेरी जितने भी वीडियो को देख रहे हैं भाई और बहनों से ये अपील है अच्छे की पैचान अच्छे और गलत की पैचान करो और सचे खुदा की अबादत करो ताकि आपके घर में भी वो सुरी सुख सुवीदा हो जो बाखबर संतरामपाल जी महराज की सरण में रहे के जितने भी अन्युनियाई ये बाख़वर संतरामपल जी मराज़ के हैं वो सारी सुक्स वीदा प्राप्त कर रहे हैं जो एक कबीर खुदा ही दे सकता है इसके अलावा कोई सैतान नहीं दे सकता मेरी आप से सिर्फ इतनी ही गुजारिश है डॉक्टर सहजाद खांजी आज हमारे साथ आपकी मुलाकात हुई आपने इसलाम धर्म की बहुत सारे पॉइंट्स को क्लियर किया अब हम अंतिम पड़ाओं में चलते हैं और आप हमारे दर्सकों को कुछ अपना सुझाओ और अपना मस्वरा देना चाहते हैं तो आप दी दी बहुत बहुत सुग्रिया सर मैं आपके चैनल पाए और मैं चैनल के माध्यम से जितने भी इनसानियत इनसान और मानव समाज के आदमी प्रातना ये करना चाहता हूँ कि केवल जो एक मुस्लिम धरम की बात नहीं है इसाई धरम पवित्र हिंदू धरम और सिक धरम ये चारों परकार के जो धरम है इन चारों परकार के धरम में जो साधना हो रही उन साधना से मोक्ष नहीं है अगर यदि आप मोक्स प्राप्त करना चाहते हो आप बाखबर उस तत्वदर्शी संत उस इश्विर्य सक्ति उस पैगंबर उस रहनुमा उस खुदा के भेजे हुए अवतार की पहचान करके बाखबर संत्रामपाल जी महराज की सरण ग्रैन करके उस कभीर खुदा की कभीर परमेश्वर की इबादत करो तभी आपका मोक्स संभव है और मोक्स 100% आपका मोक्स होगा और जो बाखबर संत्रामपाल जी महराज आपको बताते है नियम उस नियम को फोलो करो तो आपके घर में भी बरक्कत होएगी आपकी रोजगार में भी बरक्कत होगी और आपके ज कभीर खुदा की कभीर परमेश्वर की इबादत करोगे तो आपका कल्यान होगा। यह कोई मकसद नहीं है किसी की भावनाओं को आहाद करें हम लोगों को सच्चाई दिखाने का काम करते हैं अगर किसी कुछ डाउट है इसलाम धर्म से लेटेट तो आप यूट्यूब पर जागर संतरामपाल जी विस डॉक्टर जाक्र नाइक सर्च करके फुल डेवेट्स द कर विजट कर सकते हैं और हर लीजन से क्रिश्चिंटी इंद्यूज में या जो इसलाम है सभी से रिलेटेड वाँ पर इंफॉर्मेशन आप वह भी देख सकते हैं तो आपने आज हमारे साथ पूरा प्रोग्राम देखा तो ऐसे ही हम आपके साथ आगे भी प्रोग्राम ले आयत नमबर बावन से उनसेट यद्धि इनों ने समझा होता तो कुरान सरीप के ग्यान दाता को ये अल्लाहु अकबर की जानकारी तो कुरान सरीफ का ग्यान दाता रखता ही नीए एक बार आपके रूम रूरो आपके लिए देखिए ये देखेगा पोईतर कुरान सरीफ यह कुरान शरीफ, यह वह इलामी किताब है जिसमें कोई सिंदे की गुणजाइस नहीं, यह कहते हैं कि इसमें जो लिखा फाइनल है हमारे लिए कुरान शरीफ, और यह है सय अनुवाद सटीपन, इसका अर्थ है सय अनुवाद सटीपन, सास्त्री अर्भी पगती पर नागरी लिपी में, रुपांतर कारे नंद कुमार अवस्थी, सेरवानी संस्कर्ण, अब आगे देखते हैं, यह वही है जो कातुँ जो टाइटल पेज पर था, जिल्द पर था, यह देखिएगा, सेरवानी संस्कर्ण है, प्रकास्ते के लखनव, किताब घर, मौसम भाग, सिताफ रोड लखनव से, और यह आज का अनुवाद नहीं है, उन्नी सो उन्हेतर से चल रहा है, यह सत्रमा संस्कर्ण, दो अजार आठी सिवी में, कॉपी राइट सुर्वादिकार सुरक्षीते, लखनव, किताब घर, अपोजिट, ब्राइट मोटर्स, मौसम भाग, सिताफ रोड लखनव पर, यह उनके पावन नंबर है, यह पर्थम संस्कर्ण, उन्नी सो उन्हेतर में चप्या था, यह विसाब लालो, लगबग चौरिस वरस हो गए, और सत्रमा संस्कर्ण यह अब चुप्या है, मुद्रक है, गासपेल, प्रेश लखनव, अब हम आपको जिखाते हैं, यह है कुरान शरीफ, सूर्थ फुरकानी, और थस्सो चार प्रेश्ट पे, यहाँ दिये नेचे, यह एकाउन आयत यहां समाप्त होती है, यह बाउनमी सुरू होती है, फलात उतियल, काफिरन वैजाहिदूं बीही जिहादन कबीरन, यह कबीर सबदा है, जैसे संस्कर्ण में हलंत वाला एक्स्ट्रा लगाते हैं, तो य कबीर सबदा कबीर, यह बाउनमी आयत में, और इन कानुआद भी नोने यहां कर दिया, यह तो अर्बी बासा में डीपी नागरी लखी है, यह एकाउनमी आयत समाप्त हुई, बाउनमी प्रहर्म होती है, कुरान स्रीफ का ग्यान दाता, अपने नबी, अपने पैगंबर, ह काफिर की दलीलों से, यह मैं जो तुझे कह रहा हूँ, उनका सामना बड़े जोर से करो, यह कबीर का अर्थ हिनों ने बढ़ा कर दिया, यह जिहाद का अर्थ लड़ना नहीं होता, यह जिहाद जो है, लठ बजाना नहीं, यानि उनकी बातों मनी आना, कुरान स्रीफ का ग कुरान स्रीफ की दलीलों से, उनका सामना बड़े जोर से करो, इनों ने कबीर का अर्थ बढ़ा कर दिया, इसका अर्थ वास्तों में यह बनता है, कि कुरान स्रीफ का ग्यान दाता कह रहा है, कि जो यह काफिर लोग है, यह नहीं मानते कि कोई बड़ा और भगवान है, इन के सब्दों तो कुरान स्रीफ का ग्यान दाता हजरत मौमन जी से कह रहे हैं कि तैंभी इनकी बातों नाना इनके साथ संग्रस करना लड़ना नहीं संग्रस करना इनकी बात तू ना मानना अगर तेरी ना माननत है यानि आपकी बातों को ये काफिर नहीं मानने के कबीर नामक सुप्रेम पाउर है वो अल्ह ताला है तो तु इनकी बातों में आ करके अपने इस अपने इस यतारत ग्यान को भूलना जाना छोड़ना नहीं अब क्या बता है तेखो तो ए पैगंबर यानि हदरत मौमद कुरान सुरीफ का ग्यान दाता कह रहा है तो काफिरों का कहान मानना और इस कुरान की दलीलों से यानि मैं तुझे जो संदेश दे रहा हूँ इस से उनका सामना बड़े जोर से करो इसका अरत यह है क्यों कबीर के लिए तु संग्रस कर उनकी बात ना मानना तु सची मान लेना अब आगे बता इसका कलियर हुआ देखिए अब ये आपने बावन आयत पड़ ली अब त्रेपन में कुरान स्रीफ का ग्यान दाता कहता ये कबीर जो बड़ा बगवान है वो वही है जिसने छे जनमें सरिष्टी रची और सातमें जन तकट पर जाबेट है और जिसने सारी सरिष्टी रची सुसराल वाले बनाए बहु बेटी बनाई सब मनुस पैदा किये परिष्टी और आसमान के बीच में जो भी कंस्ट्रेक्शन है रचना है उसे नही की तो कुरान स्रीफ का ग्यान दाता तो रचना भी को नी ये तो कोई और बता रहा है कि वो है सारी सरिष्टी का रचने वाला और वो अल्हा बड़ा है उसे दिन में स्रीफ्टी रचना साथ में दिन तक पर जा बैठा तो कुरान स्रीफ का ग्यान दाता वो अल्हा बड़ा नहीं है देखो अब हम 53 आयत पढ़ेंगे और वही है वो कबीर नामक और मजबूत रोक बना दी और वही है जिसने पानी की बूंद से आदमी को पैदा किया फिर उसको साहिबे नसब यानि किसी का बेटा या बेटी और सुस्राल वाला यानि किसी का दामाद बहु बनाया और तुम्हारा परवर्दिगार हर चीज करने पर सक्तिमान है अब चम्मन आयद पढ़ लिया हमने और काफिर अल्हा के सिवा ऐसों को पूझते हैं जो ने उनको नफ़ा पहुचा सकते हैं और ने उनको नुकसान पहुचा सकते हैं और काफिर तो अपने परवर्दिगार से पीठ दिये हुए हैं मूँ मोडे हैं और ए पैगंबर हमने तुमको खुशकबरी सुनाने और सिर्फ अज़ाब से ड्राने के लिए भेजा है अब देखो विचार करो पुना तुमाओ जो हजरत मौमन को पैगंबर बना कर भेजने वाला है वो तो ग्यान दे ही रहा है और वो किसी अन्ने अल्ह ताला की जानकारी दे रहा है अल्हु अकबर की बड़े वगवान की अल्हा कबीर की तो कुरान सिर्फ का ग्यान दाता अल्हा कबीर नहीं है आप देखो तो औरे पैगंबर हमने तुमको खुशकबरी सुनाने और सिर्फ अजाब से ड्राने के लिए भेजा है इन लोगों से कहो कि मैं तुम से इस अल्हा के हुकम पर कुछ मजदूरी नहीं मांगता हाँ जो चाहे अपने परवर्दिगार तक पहुँचने की राह इक्तार कर ले और पगंबर उस जिंदा पर वरुशा रखो जिंदा जो अर्बी भासा है उसमें जिंदा सिद लिखा उसका अर्थ जिंदा है जिंदा का अर्थ है क्योंकि ये परमात्म जिन भी मापरुसों को मिले हैं उल्लाहु अकबर यानि गरेट गौड complete God वहां से चल कर आता है स्विम से सरी राता है और जिंदा महत्मा का रूप बना कर अच्छे आत्माओं को मिलता है यह वेद गवाई देते हैं और आखों देखा संद गवाई देते हैं तो आदनिय दर्मदास साहिब जी को भी जिंदा महत्मा के रूप में मिले एक संद के रूप में जिंदा एक बाबा के रूप में आदनिय मुलुकदास जी को भी जिंदा बाबा के रूप में मिले छुडानी के खितों में जब गव उत्रा रहे थी वह सत लोग से आए प्रमात्मा जिंदा मात्मा के रूप में थोड़ी सी दूर पाक उत्र के उनसे मिले उनको सच्खंड लेगे इन सब मात्माओं को फिर वापे छोड़ा तो इन सभी मात्माओं ने कहा कि जैसे आदने गरीबदा साहिब जैने कहा कि अनंत कोड बरमांड का एक रतीनी बार सत्गुर पुरुष कभीर है ये कुल के सर्दिनार हम सुल्तानी नानक तारे दाद्दू को उपदेश दिया जात जो लहा भेद नी पाया का सीमाए कभीर हुआ झाल झाल झाल